हेलो my friends, मैं पायल और आपका स्वागत है मेरे चैनल कुक विद पायल में। और आज हम बनाएँगे टोफू के साथ vegetable stir fry. गर्मा गर्म सर्व करिए इसे नान या रोटी के साथ और सारे ही घर वाले आपसे खुश होने वाले हैं। मिनटों में बनने वाला ये वेज आप इसी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं विदाउट नान और रोटी भी। तो इसकी रेसिपी देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए और पास ही में बेल आइकन को प्रेस। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं vegetable stir fry.
तो फ्रेंड्स टोफू बिल्कुल vegetable fry बनाने के लिए यहाँ पे मैंने टोफू लिया हुआ है और इसको हम कट कर लेंगे इस तरीके से क्यूब में, देखिए, और हल्का सा इसे सौते कर लेते हैं। थोड़ा सा पैन में एक स्पून ऑयल डालेंगे, आप ऑलिव ऑयल या सीसम ऑयल जो भी पसंद करते हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग बिल्कुल healthy recipe बना रहे हैं तो बिल्कुल हेल्दी ऑयल भी आप यूज़ करिए इसमें। ऑलिव ऑयल का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है इस रेसिपी में। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा सा stir fry कर लेंगे, बिल्कुल हल्का हल्का सा, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन जैसा बिल्कुल कलर आ जाए इसमें, बस इसको हम हटा लेंगे। तो थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है। और टोफू बहुत ही healthy recipe है। अगर आप weight loss recipe weight loss में हैं या फिर एक हेल्दी डाइट लेना चाहते हैं कभी भी, चाहे इवनिंग स्नैक हो या डिनर हो या लंच हो, तो ये बहुत ही अच्छा वेज है आपके लिए। आप इसे राइस, चपाती किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस लगता है। और आप बिल्कुल इसे ऐसे भी स्नैक के तौर पे भी खा सकते हैं इस vegetable stir fry को। तो देखिए हमारा बिल्कुल टोफू का कलर थोड़ा-थोड़ा हल्का-हल्का सा चेंज हो रहा है, थोड़ा-थोड़ा सा गोल्डन कलर आ रहा है इसका। तो बिल्कुल सिम आँच पे इसको आपको उलट-पुलट कर सेकना है। और अगर आप थोड़ा सा weight loss कॉन्शियस नहीं है या हेल्थ कॉन्शियस नहीं है तो आप इसको थोड़ा सा यहाँ पे कॉर्नफ्लोर भी इसमें लगाकर ऐड कर सकते हैं टोफू में, जैसे हम लोग चिली पनीर वगैरह बनाते हैं। अगेन टोफू निकालने के बाद थोड़ा सा ऑयल मैंने इसमें डाला है और उसमें डाला है थोड़े से लहसुन बारीक कटे हुए, थोड़ी सी ग्रीन चिलीज़ जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देंगे। थोड़ा सा बार, बिल्कुल क्यूब में कटा हुआ हम इसमें ऑनियन ऐड करेंगे। थोड़ा सा ऑनियन और हमारा जो गार्लिक है उसका कलर जब चेंज हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे कैप्सिकम। इसे थोड़ा सा उलट पुलट कर हमको सौते कर लेना है। बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें मैंने नहीं यूज़ किया है। थोड़ा सा इसमें मैंने डाला है चिया सीड्स। चिया सीड्स भी बहुत ही अच्छा होता है, ओमेगा थ्री से रिच होता है और बिल्कुल weight loss अगर आप करने के मिशन में है ना तो बिल्कुल आप इसे ऐड कर सकते हैं। साथ में मैंने थोड़ी सी seasame seeds डाले हैं जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर, एक क्रंचनेस देंगे इसमें। साथ में मैंने इसमें कैप्सिकम और डाले हैं थोड़ा सा मशरूम क्यूब में कटे हुए जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देते हैं। इसके अलावा आप इसमें जो भी वेज वगैरह पसंद करते हैं इसमें ऐड कर सकते हैं। जुकीनी भी बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर देता है। तो अगर आपके जुकीनी अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हमारा ये फ्राई हो जाए और मशरूम में मॉइस्चर होता है, थोड़ा सा वो अच्छे से फ्राई हो जाए। उसके बाद हम ये वेजिटेबल मैंने इसको बॉईल करके रखा हुआ है और बॉयल वेजिटेबल्स में मैंने बीन्स और कॉलीफ्लावर और कैरेट लिया हुआ है और इसे क्यूब में काट के मैंने इसे अच्छे से बॉईल कर लिया था। इसको हम ऐड कर लेते हैं। आप अपने मनपसंद बिल्कुल इसमें वेज ऐड कर सकते हैं, मैंने पहले ही कहा। और थोड़ा सा सौते कर लेंगे ताकि हमारे सारे जो वेजिटेबल्स हैं वो बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएं। थोड़ा सा आप हिलाकर इधर उधर करके इसे अच्छे से फ्राई कर लें। इस समय आप जो फ्लेम है उसको थोड़ा सा हाई भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमारे वेज काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं इस समय। और अब इसमें हम डाल लेते हैं टोफू जो हमने बिल्कुल कुक करके रखा हुआ है, हाफ फ्राई सेलो फ्राई करके रखा हुआ है। अब इसमें डाल लेंगे हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा स्पाइसनेस के लिए इसमें हम काली मिर्च का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो black paper आप इसमें डाल लें। और इसके बाद हम इसको बहुत ही अच्छा और टेस्टी फ्लेवर देंगे अपने सॉसेस से। तो मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा टमाटो सॉस, थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस, साथ में इसको हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सोया सॉस और एक बहुत ही अच्छा सा टैंगी फ्लेवर देंगे हम अपने वाइट विनेगर के साथ। इसमें हम ये सारे सॉसेज ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और एक अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ हनी। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर हनी से एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर खट्टा मीठा सा आता है इस डिश में। तो इसे अच्छे से कुक कर लेंगे हम ताकि सारे सॉसेस और सारी चीज़ें और हमारे सारे वेज बिल्कुल आपस में अच्छे से मिल जाएं और एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर एनहेंस करके दें। तो लीजिए हमारा बिल्कुल रेडी है ये हमारा टोफू वेज stir fry. और इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें। बिल्कुल मैंने कहा ना, बिल्कुल आप स्नैक के लिए भी आप इसे बिल्कुल एज it is खा सकते हैं। इसके लिए कोई भी चपाती राइस की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आप इसे लंच या डिनर में ले रहे हैं तो आप इसे राइस या चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो लीजिए हमारी रेसिपी बिल्कुल बनकर रेडी है। उम्मीद है आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी और आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलूँगी नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। और बिल्कुल अगर अच्छी लगी हो मेरी रेसिपी तो कमेंट करना मत भूलिएगा और एक लाइक तो बनता ही है।